नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Income Tax कैसे हम सेव करें। तो कैसे हम सेव कर सकते हैं डिडक्शंस के द्वारा। अब आप कहेंगे डिडक्शंस क्या होती हैं, तो मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बता दूं, डिडक्शंस एक प्रकार की डिस्काउंट होता है, ठीक है, आप इसको डिस्काउंट भी मान सकते हैं। लेकिन डिडक्शंस लेने के लिए आपको कुछ इन्वेस्टमेंट्स करनी होती है और उसी के अकॉर्डिंग इसमें अलग-अलग डिडक्शंस दी हुई हैं। तो आपको एक-एक करके सभी डिडक्शंस को समझना है, ठीक है, और एक भी डिडक्शंस आपको मिस नहीं करनी है। दोस्तों यदि आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोज़ के लिए। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी डिडक्शन है वो है 80C, ठीक है। अब 80C में क्या-क्या आता है वो आप समझ लीजिए। सबसे पहला है लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम। इस फाइनेंशियल ईयर के लिए आप आईटीआर भरने वाले हैं तो उसमें आपको एलआईसी अपनी करानी होगी या आपने कराई हुई होगी, तो इसकी जो मैक्सिमम लिमिट है वो है 1.5 लाख रुपए ईयरली। तो मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ 1.5 लाख रुपए ईयरली आप मैक्सिमम ले सकते हैं और मिनिमम आप कितनी भी ले सकते हैं, 10,000 20,000 जितनी भी हो आप ले सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम आप 1.5 लाख ही ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं ले सकते। फिर उसके बाद प्रोविडेंट फंड भी इसमें इंक्लूड किया गया है और subscription to certain equity share और ट्यूशन फ़ी। तो यहाँ पर मैं बात करूँ ट्यूशन फ़ी की, तो आपकी मैक्सिमम 2 चिल्ड्रंस की आप ट्यूशन फ़ी यहाँ पर डिडक्शन ले सकते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ ट्यूशन फ़ी ही इंक्लूड है। फिर उसके बाद national saving certificate, housing loan principal, यदि आपका हाउसिंग लोन है तो उसका प्रिंसिपल अमाउंट की आप 80C के तहत डिडक्शन ले सकते हैं। मैक्सिमम कितनी, 1.5 लाख रुपए। मतलब सभी की मिलाकर, यहाँ पर मैं बात करूँ अलग-अलग नहीं, सभी की मिलाकर टोटल 1.5 लाख रुपए है। फिर उसके बाद eighty triple C annuity plan of L I C और other than insurer towards pension scheme, ठीक है, ये भी इसमें इंक्लूड है। और eighty C C D pension scheme of central government, तो ये भी eighty C C D one भी इसी में इंक्लूड है। मतलब eighty C, eighty C C C, eighty C C D one, ये सभी इसी में इंक्लूड है, ठीक है। आप इन सभी चीज़ों में से 1.5 लाख तक ही डिडक्शन ले सकते हैं। फिर उसके बाद eighty C C D I B deduction है, ठीक है। फिर इसमें deduction towards payment made to pension scheme of central government, deduction claimed under eighty C C D one, तो इसमें कितनी डिडक्शन आप ले सकते हैं, पचास हज़ार रुपये। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ deduction 80D, deduction towards payment made to health insurance premium and preventive health checkup. ठीक है, तो इसमें आप पच्चीस हज़ार रुपये ले सकते हैं। किसमें, आपका इसमें हेल्थ इंश्योरेंस हो गया या इसमें चेकअप हो गया। ठीक है, तो कितने, पच्चीस हज़ार रुपये। और यदि if any person is a senior citizen, यदि आपके घर में या आपके पास कोई सीनियर सिटीजन है, ठीक है, आपके माता पिता में से, तो आप पचास हज़ार रुपये यहाँ पर क्लेम कर सकते हैं। फिर उसके बाद है फॉर सेल्फ, स्पाउस और dependent children for parents five thousand for preventive health checkup including in above limit, मतलब ऊपर वाली लिमिट में ही वो इंक्लूड है पच्चीस हज़ार रुपये। ठीक है, यदि आपके घर में कोई सीनियर सिटीजन है तो आप पचास हज़ार रुपये क्लेम कर सकते हैं। ठीक है, और अदरवाइज आप पच्चीस हज़ार ही यहाँ पर क्लेम कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमारी नेक्स्ट जो डिडक्शन है वो है eighty T D B, deduction towards payment made towards medical treatment of self और डिपेंडेंट फॉर स्पेसिफाइड डिसीज। मतलब कि ये एक जो स्पेसिफाइड डिसीज होती है, बीमारी होती है, ये उसके लिए है। जैसे कि कैंसर हो गया, एचआईवी हो गया, तो इस तरह की जो खतरनाक बीमारियां हैं उसकी डिडक्शन ले सकते हैं। तो इसमें क्या है, डिडक्शन लिमिट चालीस हज़ार रुपये है और यदि सीनियर सिटीजन है तो उसके लिए एक लाख रुपए यहाँ पर डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। यदि आप नॉन सीनियर सिटीजन है तो चालीस हज़ार रुपये करेंगे, यदि आप सीनियर सिटीजन है एक लाख रुपए क्लेम कर सकते हैं। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी डिडक्शन है वो है eighty E, deduction towards interest payment made on loan for higher education of self और रिलेटिव्स। तो इसमें यदि आपने हायर एजुकेशन के लिए लोन लिया हुआ है, ठीक है, अपने लिए या रिलेटिव्स के लिए, तो इसमें total amount paid towards interest on loan taken, यानी कि इसमें जो आपने लोन लिया है उसके इंटरेस्ट की डिडक्शन आप ले सकते हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर सबसे important deduction 80G, deduction towards donation made to prescribed funds charitable institution ETC।
अब इसमें दो कैटेगरी है, 100% डिडक्शन और 50% डिडक्शन। एक में तो हम 100% डिडक्शन ले सकते हैं, दूसरा 50% डिडक्शन। तो 100% डिडक्शन में देखिए 80G एक काफ़ी बड़ा टॉपिक है, ठीक है। यदि आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर एक सेपरेट अलग से वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं इसके ऊपर भी एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात करूँ 100% डिडक्शन, ठीक है, जो आपने डोनेशन दिया है 100% आप कैसे क्लेम कर सकते हैं। जैसे कि prime minister national relief fund, national defence fund, national sports fund, national cultural fund, national children fund, Swachh Bharat Kosh, ठीक है। यदि इसमें डोनेशन करते हैं तो 100% आप डिडक्शन ले सकते हैं, ठीक है, विदाउट एनी लिमिट। अब बात करें 50% डिडक्शन की, तो 50% डिडक्शन में कौन से आते हैं? Jawaharlal Nehru memorial fund, Indira Gandhi memorial trust, Rajiv Gandhi foundation, ठीक है। इसमें 50% डिडक्शन हम ले सकते हैं, ठीक है। अब बात करें नोट की, तो no deduction shall be allowed under this section in respect of donation made in cash exceeding 2000, यानी कि इसमें आप 2000 से ज़्यादा डोनेशन कैश में नहीं दे सकते। किससे? 2000 से ज़्यादा, ठीक है। तो इसमें पहले ही नोट दिया हुआ है कि आप 2000 से ज़्यादा कैश में डोनेशन नहीं दे सकते और ना ही फिर आप क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट डिडक्शन पर, जो है 80GG। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आपको HRA नहीं मिल रहा है तो आप इस डिडक्शन को क्लेम कर सकते हैं, चाहे आप सैलरी पर्सन हो, आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से इनकम हो, या आप एक बिजनेस करते हैं तो भी आप इस डिडक्शन को ले सकते हैं, ठीक है। इसका क्या, rent paid reduced by 10% of total income before this deduction and 5000 per month and 25% of total income excluding long term capital gain, short term capital gain under section 111A और इनकम अंडर सेक्शन 115A और I-15D, ठीक है। तो इसमें देखिए ये एक प्रकार के तीन रूल हैं, ठीक है, और इनके अकॉर्डिंग ही हमें कैलकुलेशन करनी होती है, और जो इन तीनों में सबसे कम होगा वो हम क्लेम कर लेंगे। इसकी कैलकुलेशन कैसे करेंगे? तो दोस्तों मैंने 80GG के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप एंड स्क्रीन में भी जाकर देख सकते हैं कि इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट डिडक्शन पर।
एटी टी टी ए, तो ये तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये सभी क्लेम करते हैं इसको। Deductions on interest received on saving bank accounts by non senior citizen. तो यदि आप सीनियर सिटीजन नहीं है और आपका सेविंग बैंक अकाउंट से इंटरेस्ट से, यहाँ पर मैं एफडी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर एफडी की बात नहीं कर रहा हूँ, एफडी इसमें इंक्लूड नहीं होगा, यहाँ पर सिर्फ सेविंग बैंक अकाउंट की बात हो रही है, उसका जो इंटरेस्ट होता है, ठीक है, तो उसकी हम दस हज़ार रुपये तक डिडक्शन ले सकते हैं। कितनी? मैक्सिमम दस हज़ार रुपये, कम कितनी दो हज़ार तीन हज़ार कितनी भी हो वो चल जाएगा, ठीक है। यदि आप नॉन सीनियर सिटीजन है और सेविंग बैंक अकाउंट से इंटरेस्ट है तो आप दस हज़ार रुपये मैक्सिमम डिडक्शन ले सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर eighty T T B, deduction on interest received on deposits by resident senior citizen. देखिए यदि आप सीनियर सिटीजन हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें यदि आपका सेविंग बैंक अकाउंट से इंटरेस्ट है या एफडी से भी है तो भी आप इसमें डिडक्शन ले सकते हैं। कितनी, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आप पचास हज़ार रुपये ले सकते हैं दोनों की मिलाकर, सेविंग बैंक अकाउंट और एफडी अकाउंट से जो इंटरेस्ट होगा उसकी आप डिडक्शन ले सकते हैं। कितनी? पचास हज़ार रुपये यदि आप सीनियर सिटीजन हैं। यदि आप नॉन सीनियर सिटीजन हैं तो आप सिर्फ दस हज़ार रुपये ही ले सकते हैं, वो भी सेविंग बैंक अकाउंट के इंटरेस्ट पर। तो दोस्तों ये थी कुछ इम्पोर्टेंट डिडक्शंस, इनके द्वारा आप जो है अपना इनकम टैक्स सेव कर सकते हैं, ठीक है। ये इन्वेस्टमेंट है जो कि आपको करनी होगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।